Hello and welcome friends, jksuccesspoint के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, ICAR iari में टेक्नीशियन की आपकी एग्जाम होने वाली है, तो उसी में हम सोशल साइंस है वो पढ़ रहे थे। तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो रहेगा Electoral Politics, मतलब चुनावी राजनीति। ये टेन जो नाइन्थ क्लास की जो एनसीईआरटी की जो बुक है उसी में टॉपिक है। ये किसके अंदर आता है? ये जो democratic politics वाला जो आपका टॉपिक आता है, लोकतांत्रिक राजनीति वाला जो टॉपिक है democratic politics, तो उसी के अंदर ये टॉपिक आता है। तो उसी को हम डिस्कस करेंगे, चुनावी राजनीति या फिर Electoral Politics. इससे रिलेटेड जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न बनेंगे आज के इस वीडियो में हम उन सभी को डिस्कस करेंगे। बहुत अच्छे क्वेश्चंस है वो आपको इसमें मिलने वाले हैं, पूर्णतः एनसीईआरटी बेस्ड आपको क्वेश्चन है वो इसमें मिलने वाले हैं। एग्जाम में इसी टाइप के क्वेश्चन है वो आपको देखने के मिलेंगे। तो इस आज के सेशन को हम शुरू करते हैं। तो आज का हमारा इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है, मतदाता सूची क्या है? जो इलेक्ट्रोल रोल, जो हमारी जो मतदाता सूची होती है वो क्या है, ये हमें पूछा गया है। तो मतदाता सूची है वो आप सभी को आई थिंक सभी को पता ही होगा। तो क्या होती है, वो होती है वोट देने के जो पात्र लोग होते हैं उनकी सूची होती है। The list of those who are the eligible to vote, मतलब जो व्यक्ति वोट देने के लिए पात्र होते हैं, पात्र जो व्यक्ति होते हैं जो वोट दे सकें, तो उनकी एक क्या होती है, सूची होती है। उसको क्या बोला जाता है, मतदाता सूची है वो बोला जाता है। तो डिफरेंस ऑप्शन ए है वो इसका सही आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा इसमें, चुनाव आयोग के सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? जो इलेक्शन जो कमीशन जो होता है उसके जो मेंबर होते हैं उनकी नियुक्ति है वो किसके द्वारा की जाती है? तो इलेक्शन कमीशन के मेंबर्स की नियुक्ति है वो राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। किसके द्वारा की जाती है? राष्ट्रपति है वो इलेक्शन कमीशन के जो मेंबर होते हैं उनकी नियुक्ति है वो करता है। तो ऑप्शन सेकंड है वो हमारा इसमें सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न है, लोकसभा चुनाव के लिए हमारे देश को कितने निर्वाचन क्षेत्रों में बांटा गया है? जो लोकसभा इलेक्शन जो होते हैं, लोकसभा के जो चुनाव होते हैं उसमें कितने जो कॉन्स्टिट्यूशन जो क्षेत्र बनाए गए हैं हमारे देश में वो कितनी है, मतलब निर्वाचन क्षेत्र कितनी है लोकसभा के लिए। लोकसभा का जो निर्वाचन होता है उसके लिए कितने निर्वाचन क्षेत्र है, तो ये आप सभी को पता ही होगा। 543 जो निर्वाचन क्षेत्र है वो बनाए गए हैं। तो 543 है वो सही जवाब है हमारा हो जाएगा। तो ऑप्शन बी है वो सही आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न को देखते हैं। इसमें सॉरी इसमें आगे हम एक बार देखें कि किस क्षेत्र में कितने निर्वाचन क्षेत्र है। तो आप देखते हैं पूरा भारत का मैप है, इसमें आप देख सकते हैं लोकसभा में निर्वाचन क्षेत्र इसमें बताए गए हैं कि टोटल 543 निर्वाचन क्षेत्र है। सामान्य के लिए बात करें तो 412 है। वहीं आरक्षित जो अनुसूचित जाति है एससी जो है उसके लिए रिजर्व बताई गई है तो वो चौरासी निर्वाचन क्षेत्र या फिर चौरासी सीट है। वहीं आरक्षित जो अनुसूचित जनजाति है उसके लिए सैंतालीस सीटें हैं वो आरक्षित हैं। तो इस प्रकार से टोटल 131 सीटें हैं वो आरक्षित सीटें हैं। और टोटल कितनी सीटें हैं? 543।
हर स्टेट के बारे में भी आप देख लीजिए एक बार, क्योंकि एग्जाम में इनसे रिलेटेड भी प्रश्न है वो पूछा जा सकता है कि हर स्टेट में कितनी कितनी आपके निर्वाचन क्षेत्र है। ये लोकसभा के हैं, आप देख सकते हैं आंध्र प्रदेश में 25 सीटें हैं, अरुणाचल प्रदेश में दो, असम में 14, बिहार में 40 है। तो इस प्रकार से सभी स्टेट्स की दे रखी है। महाराष्ट्र में आप देखते हैं 48 है, मणिपुर में दो है। तो इसमें सभी स्टेट का आप एक बार देख सकते हैं। सबसे ज्यादा है वो उत्तर प्रदेश में है, 80 सीटें हैं उत्तर प्रदेश में लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र की है। केंद्र शासित प्रदेश की अगर हम बात करें तो अंडमान निकोबार में एक सीट, द्वीप और जो चंडीगढ़ है वहां पर भी एक सीट है, दादरा एवं नागरा जो हवेली है वहां पर एक है, दमन दीव में भी एक है, दिल्ली है एक केंद्र शासित प्रदेश ऐसा जिसमें से सर्वाधिक सात क्या है लोकसभा सीटें हैं। वहीं जम्मू एंड कश्मीर में पांच है और बाकी जो बची हुई स्टेट है उन सभी में एक एक है। तो आप ये याद रखें कि केंद्र शासित प्रदेश में दिल्ली और जम्मू कश्मीर में ही ज्यादा है। दिल्ली में तो कितनी है सात और जम्मू कश्मीर में कितनी है पांच, और बाकी जो है हमारे केंद्र शासित प्रदेश उन सभी में क्या क्या है एक एक सीट है। तो ये सभी आप एक बार जरूर से पढ़कर जाएं कि एग्जाम में इनसे रिलेटेड क्वेश्चन है वो आपका पूछा जा सकता है। तो अगले प्रश्न को हम देखते हैं, इसमें हमारा अगला प्रश्न क्या होगा। अगला प्रश्न हमारा इसमें न्याय युद्ध का नेतृत्व किसने किया? न्याय युद्ध, तो ये सबसे पहले ये एक क्या है, एक आंदोलन था। क्या था ये न्याय युद्ध है, ये एक आंदोलन था जो कि हरियाणा में चलाया गया था। किसके द्वारा चलाया गया था? ये चौधरी जो देवीलाल है, किसके द्वारा? चौधरी देवीलाल के द्वारा हरियाणा में एक न्याय युद्ध नाम से एक आंदोलन है वो चलाया गया, क्योंकि हरियाणा में इससे पहले कांग्रेस की सरकारें रहा करती थी, तो उनके खिलाफ इन्होंने ये आंदोलन है वो चलाया था। कब चलाया था? उन्नीस सौ सत्तासी में जो वहां पर विधानसभा चुनाव हुए थे। कब? उन्नीस सौ सत्तासी में जो हरियाणा में जब विधानसभा चुनाव हुए थे तो वहां पर उन्होंने एक न्याय युद्ध नाम से एक आंदोलन चलाया था, जिसमें उन्होंने बताया कि अगर हमारी सरकार आ जाती है, उसके बाद उन्होंने न्याय युद्ध चलाने के बाद जो चौधरी देवीलाल थे उन्होंने हरियाणा में एक लोक दल पार्टी बनाई थी। पार्टी का भी आप या नाम याद रखेंगे, कौन सी पार्टी हो जाएगी? लोक दल पार्टी। लोक दल पार्टी है वो बनाई थी और उन्होंने ऐलान किया था, मतलब घोषणाएं की थी कि अगर हमारी सरकार आती है तो हम जो भी कर्जदार हैं, ऋण किसानों ने ले रखे तो उन सभी को हम माफ कर देंगे। तो इस प्रकार से अच्छा जनता पे उनका इफेक्ट हुआ था। तो जनता ने वहां पर जो नब्बे सीट थे, नब्बे में से वहां पर उन्होंने छिहत्तर सीटें हैं वो जीती थी उस पार्टी ने। तो इसने अकेली लोकदल जो पार्टी है इसने तो साठ सीटें जीती थी और इसके सहयोगी और दल थे उन्होंने मिलकर टोटल सेवेंटी सिक्स जो सीटें हैं वो जीती थी। तो ये इसका नेतृत्व वो किसने किया था? चौधरी देवीलाल ने किया था, हरियाणा से संबंधित है। तो आशा करते हैं आपको ये सभी चीजें हैं वो क्लियर हो चुकी होगी। अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा इसमें उपचुनाव वह चुनाव है जो होता है, मतलब जो बाई इलेक्शन जो होते हैं वो क्या होते हैं ये हमें बताना है। तो उपचुनाव जो होते हैं ये क्या होते हैं? ये होते हैं विधायिका में अगर कोई रिक्त पद होता है उसको भरने के लिए उपचुनाव है वो किए जाते हैं। मतलब कोई उम्मीदवार है वो चुनाव जीत जाता है, उसके बाद या तो उसकी मृत्यु हो जाती है या फिर किसी कारणवश वह अपना इस्तीफा वगैरह दे देता है, या फिर वो डबल सीटों पर जीत जाता है तो वो किसी एक को ज्वाइन करता है और एक सीट को वो छोड़ देता है, तो उस सीट के लिए दोबारा से चुनाव है वो करवाए जाते हैं, उनको क्या कहा जाता है, उपचुनाव बोला जाता है। तो उनको क्या बोला जाता है, जो विधायिका में एक रिक्त पद हो जाता है तो उसको भरने के लिए जो चुनाव करवाए जाते हैं उनको उपचुनाव है वो कहा जाता है। अगले प्रश्न को देखते हैं, भारत में स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव के लिए कौन जिम्मेदार है? तो भारत में स्वतंत्र मतलब एकदम fair, free and fair election के लिए कौन सी संस्था या फिर कौन व्यक्ति है वो जिम्मेदार है? तो वो कौन हो जाएंगे? जो भारत का जो चुनाव आयुक्त होता है, इलेक्शन कमिश्नर जो होता है, वो इन सभी के लिए क्या होता है, जिम्मेदार होता है। तो उसी के ऊपर सभी दारमदार होता है कि वो भारत में स्वतंत्र और निष्पक्ष क्या करवाएं, चुनाव इलेक्शन है वो कंडक्ट करवाएं। तो इलेक्शन कमीशन है वो हमारा इसमें सही जवाब हो जाएगा। अगला है हमारा इसमें चुनावी घोषणा पत्र कौन जारी करता है? ये बताना है कि इलेक्शन जो मैनिफेस्टो होता है, मैनिफेस्टो या फिर क्या बोला जाता है इसको हिंदी में, चुनावी घोषणा पत्र। तो चुनावी घोषणा पत्र जो होता है वो कौन जारी करता है? तो राजनीतिक दल होते हैं वो अपना अपना मैनिफेस्टो है वो जारी करते हैं, अपना अपना चुनावी घोषणा पत्र है वो जारी करते हैं। तो राजनीतिक दल है वो हमारा इसमें सही जवाब हो जाएगा। अगले प्रश्न को देखते हैं कि दिल्ली में लोकसभा निर्वाचन क्षेत्रों की संख्या है। तो थोड़ी देर पहले, सॉरी, अभी थोड़ी देर पहले हमने ये क्वेश्चन डिस्कस किया था कि दिल्ली में लोकसभा निर्वाचन क्षेत्रों की संख्या है वो कितनी है। हमने बताया था कि केंद्र शासित प्रदेश में एक तो जम्मू एंड कश्मीर में और एक दिल्ली में, इन दोनों में ही ज़्यादा सीटें हैं। तो दिल्ली में तो कितनी है, सात सीटें हैं, वही सॉरी दिल्ली में तो सात सीटें हैं और जम्मू कश्मीर में हमारी वो पाँच सीटें हैं। तो हमारा सात है वो इसमें सही जवाब हो जाएगा। अगले प्रश्न को देखते हैं, नीचे दिए गए विकल्पों में से कौन से विकल्प चुनावी प्रतिस्पर्धा के दोष हैं? तो ये चार ऑप्शन है, उनमें से बताना है कि कौन सा ऑप्शन है जो चुनावी प्रतिस्पर्धा, जो इलेक्ट्रल जो कंपटीशन होता है, इलेक्शन में जो भी कंपटीशन होता है उनके लिए सही एक दोष है, एक प्रकार का क्या है, एक दोष है। तो वो कौन सा हो जाएगा हमारा? तो इसमें कौन सा हो जाएगा, गुटबाजी की भावना पैदा करता है और चुनाव जीतने के लिए जो पार्टियां हैं वो गंदी चालों का इस्तेमाल करती हैं। तो ये दोनों बातें हैं ये सही हो जाएंगी। ये दोनों पार्टियां हैं, ये दोनों चीजें हैं वो यूज करती हैं। तो बोथ ए एंड बी ये हमारा इसमें सही जवाब हो जाएगा। अगले प्रश्न को देखते हैं कि भारत में संसद और राज्य विधानसभाओं के लिए चुनाव किसके द्वारा आयोजित किए जाते हैं? जो भारत में हमारे जो पार्लियामेंट और जो स्टेट लेजिस्लेटिव जो असेंबली जो होते हैं, विधानसभाएं होते हैं, उनके जो चुनाव होते हैं वो किसके द्वारा आयोजित है वो करवाए जाते हैं? तो ये करवाए जाते हैं भारत का जो इलेक्शन कमीशन है, election commission of India, Bharat का जो चुनाव आयोग है वही भारत की संसद और राज्य विधानसभाओं के लिए चुनाव है वो कंडक्ट करवाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा का कार्यकाल कितना होता है? जो लोकसभा जो होती है उसका कार्यकाल हमें बताना है। तो लोकसभा का जो कार्यकाल होता है वो पाँच वर्ष होता है। आप सभी को पता ही होगा पाँच वर्ष होता है लोकसभा का कार्यकाल होता है। प्रत्येक पाँच वर्ष बाद लोकसभा के लिए चुनाव है वो कंडक्ट करवाए जाते हैं। कम आप कमेंट में हमें बताएं कि राज्यसभा जो होती है उसका कार्यकाल है वो कितना होता है। अगले प्रश्न को देखते हैं। हमारा ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन है कि भारत में कौन सी संस्था चुनाव कराती है? तो कौन सी एजेंसी है जो इलेक्शन है वो कंडक्ट करवाती है? तो इलेक्शन कमीशन है वो हमारा चुनाव आयोग जो होता है वो क्या करवाती है, एक संस्था है जो चुनाव है वो कंडक्ट करवाती है। ये एक स्वतंत्र संस्था होती है जो भारत में चुनाव है वो कंडक्ट करवाती है। नेक्स्ट थर्टीन नंबर क्वेश्चन है, भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? तो हमारे देश में जो मुख्य चुनाव आयुक्त है, चीफ इलेक्शन कमीशन जो होता है, उसकी नियुक्ति है वो किसके द्वारा की जाती है? तो इसकी नियुक्ति जो होती है वो भारत के राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। किसके द्वारा की जाती है? भारत के राष्ट्रपति जो होता है वही मुख्य चुनाव आयुक्त जो चीफ इलेक्शन कमीशन जो होता है उसकी नियुक्ति है वो करता है। कमेंट में हमें बताएं कि भारत का वर्तमान में चीफ इलेक्शन कमीशन है वो कौन है, मुख्य चुनाव आयुक्त है भारत का वर्तमान में कौन है। अगला क्वेश्चन है, भारत में इनमें से किस निकाय के लिए हर पाँच साल बाद चुनाव होते हैं? तो कौन सा निकाय ऐसा है जिसमें हर पाँच वर्ष के बाद चुनाव कंडक्ट करवाए जाते हैं? तो वो हो जाएगा हमारा लोकसभा और विधानसभा। इन दोनों के लिए हर प्रत्येक पाँच वर्ष बाद चुनाव है वो कंडक्ट करवाए जाते हैं। तो ऑप्शन सेकंड है वो सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चुनाव आयोग द्वारा चुनावी प्रक्रिया में पेश किया गया नया सुधार कौन सा है? जो चुनावी जो प्रक्रिया होती है उसमें पेश किया गया नया एक वर्तमान में नया सुधार है वो जिसको हम बोल सकते हैं या फिर न्यू रिफॉर्म है वो कौन सा हो जाएगा? इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का इस्तेमाल या अमिट स्याही या फिर मतदान केंद्र या मतदाता सूची। तो इसमें हो जाएगा हमारा इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन। कौन सा जाएगा? जो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन जो ईवीएम का प्रयोग किया जाता है ये नवीनतम सुधार के अंदर इसको माना जाता है। अगले क्वेश्चन को देखते हैं। सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन हमारा, एक चुनावी कदाचार जिसमें एक व्यक्ति गैर कानूनी उद्देश्यों के लिए दूसरे की पहचान मानता है, तो वो कौन सा हो जाएगा इसमें? वो हमारा जाएगा इम्पोर्सेशन, मतलब वेश बदलने का कार्य। इसको हिंदी में एक और भी नाम आता है, क्या होता है? प्रतिरूपण। क्या हो जाता है? प्रतिरूपण है वो हमारा इसमें सही जवाब हो जाएगा। क्या हो जाएगा? प्रतिरूपण। अगले प्रश्न को देखते हैं, सेवनटीन नंबर क्वेश्चन, स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव के सामने है चुनौती। मतलब जो कोई भी फेयर और फ्री इलेक्शन करवाने के सामने एक चुनौती है वो कौन सी हो जाएगी? तो कौन सी होती है? प्रतीकों का आवंटन, जातिवाद या सांप्रदायिकता या फिर नामांकन वापस लेना या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसमें मेन जो चुनौती है वो कौन सी है, चैलेंज है वो हो जाएगा हमारा जातिवाद और सांप्रदायिकता, कास्टिज्म एंड कम्युनिकेशंस। तो जातिवाद और सांप्रदायिकता होती है, ये एक प्रकार के चुनौती के रूप में ही कार्य करती है स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव करवाने के लिए। 18 नंबर क्वेश्चन को देखते हैं हमारा इसमें, इनमें से कौन भारतीय लोकतंत्र की विशेषता नहीं है? चार ऑप्शनों में से बताना है कि भारतीय लोकतंत्र की विशेषता है वो कौन सी नहीं है। भारत में दुनिया के सबसे ज्यादा मतदाता है, ये बात एकदम सही है। भारत का चुनाव आयोग बहुत शक्तिशाली है, ये भी बात सही है। और भारत में 18 साल के ऊपर के सभी लोगों को वोट देने का अधिकार है, तो ये बात भी एकदम सही है। भारत में हारने वाली पार्टियां चुनाव जनादेश को मानने से इनकार करती हैं, ये बात है वो बिल्कुल गलत है। तो ऑप्शन चार है वो हमारा इसमें सही जवाब हो जाएगा। अगले क्वेश्चन को देखते हैं, भारत में स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव के लिए मुख्य चुनौतियां क्या-क्या हैं? सही विकल्पों का चयन करें। तो भारत में कोई भी फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवाने के लिए मुख्य चुनौती है वो कौन सी हो जाएगी? वो है आदर्श आचार संहिता का पालन करना। कौन से हो जाएगा? Mode of code of conduct है, उसका सही से प्रयोग है वो किस प्रकार से करवाइए, एक प्रकार की चुनौती है। अगला क्वेश्चन है हमारे इसमें ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन, निर्वाचन क्षेत्र और वार्ड किसके लिए चुनाव के लिए बनाए जाते हैं? तो निर्वाचन क्षेत्र में जो वार्ड जो होते हैं, क्या होते हैं वार्ड, ये वार्ड जो होते हैं वो कौन से चुनावों के लिए बनाए जाते हैं? तो वार्ड जो होते हैं ये आप सभी को पता होगा, पंचायत और जो नगर निकाय चुनाव होते हैं, नगर निकाय के जो चुनाव होते हैं उनमें प्रयोग किए जाते हैं। वार्ड हमारे गांव में क्या होते हैं, ये वार्ड ये प्रयोग किए जाते हैं। पंचायत और नगर निकाय है वो हमारा इसमें सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा इसमें ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन, चुनाव चिन्हों का महत्व है। जो चुनाव चिन्ह होते हैं, इलेक्शन जो सिंबल जो होते हैं, उनका महत्वपूर्ण उपयोग क्या है? निरक्षर मतदाता इन प्रतीकों के माध्यम से पार्टी की उम्मीदवार की पहचान कर सकते हैं। ये बात बिल्कुल सही है कि अगर ये चुनाव चिन्ह के द्वारा कोई भी निरक्षर व्यक्ति है, बिना पढ़ा लिखा व्यक्ति है, तो वो चुनाव चिन्हों के द्वारा अपने जो मतदाता अपने उम्मीदवार है उसकी पहचान है वो कर सकता है। नेक्स्ट, इसमें एक निर्वाचन क्षेत्र में एक ही नाम के एक से अधिक उम्मीदवार हैं तो चुनाव चिन्ह का प्रयोग किया जा सकता है। मतलब कोई भी चुनाव में अगर एक ही नाम के दो व्यक्ति अगर चुनाव लड़ रहे हैं तो उनके अलग अलग बताने के लिए चुनाव चिन्हों का प्रयोग किया जाता है। तो दोनों बातें हैं बिल्कुल सही है, तो दोनों है वो हमारा इसमें सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा इसमें ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन, इनमें से कौन जिला और स्थानीय स्तर के निकायों का हिस्सा नहीं है? तो जिला और स्थानीय स्तर, डिस्ट्रिक्ट एंड जो लोकल लेवल बॉडीज हैं उनका हिस्सा है वो कौन सा नहीं है? तो हम सभी को पता है लोकसभा है, इनका हिस्सा नहीं होता है, तो ऑप्शन डी है वो हमारा इसमें सही जवाब हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन हमारा इसमें ट्वेंटी थर्ड नंबर क्वेश्चन, उन्नीस सौ सतहत्तर में पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव के दौरान निम्नलिखित में से कौन सा नारा दिया गया था? तो उन्नीस सौ सतहत्तर में पश्चिम बंगाल में विधानसभा चुनाव है वो हो रहे थे, तो उस समय एक प्रसिद्ध नारा है वो दिया गया था। तो वो कौन सा नारा दिया गया था? वो दिया गया था जोतने वाले को जमीन, या फिर जमीन जोतने वालों को। कौन सा जगह? लैंड टू द टिलर, मतलब जमीन जोतने वालों को, ये नारा है ये दिया गया था। कब दिया गया था? उन्नीस सौ सतहत्तर में ये नारा है ये दिया गया था। वामपंथी दल ने ये नारा है ये दिया था। वहीं उन्नीस सौ इकहत्तर में, आप कुछ और बातें हैं ये भी याद याद रखेंगे, उन्नीस सौ इकहत्तर में लोकसभा चुनाव है वो हो रहे थे, तो उस समय कांग्रेस पार्टी ने एक नारा दिया था। कौन सा नारा दिया था? गरीबी हटाओ। कौन सा हो जाएगा? गरीबी हटाओ का नारा है ये उन्नीस सौ इकहत्तर के जो लोकसभा चुनाव है उनमें दिया गया था। वहीं लोकतंत्र बचाओ ये जो दिया गया था नारा, ये कब दिया गया था? ये उन्नीस सौ सतहत्तर में। कब दिया गया था? उन्नीस सौ सतहत्तर में लोकसभा इलेक्शन जब हो रहे थे उस समय जो जयप्रकाश नारायण थे जनता पार्टी की तरफ से, उन्होंने ये नारा दिया था कि लोकतंत्र बचाओ। वहीं तेलुगु स्वाभिमान ये जो नारा दिया गया था ये कब दिया गया था? उन्नीस सौ तिरासी में, जो कहाँ पर अरुणाचल प्रदेश में वहां पर चुनाव हो रहे थे, विधानसभा चुनाव, तो वहां पर कौन थे? ए टी रामाराव थे, उन्होंने ये नारा दिया था। कौन सा दिया था? तेलुगु स्वाभिमान। तो ये है हमारा हो जाएगा इसमें तेलुगु स्वाभिमान कौन ने दिया था? ये तेलुगु पार्टी के जो नेता थे रामाराव, उन्होंने ये दिया था। उन्नीस सौ तिरासी में वहां पर विधानसभा चुनाव हो रहे थे तब। और इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा हमारा? लैंड टू द टिलर, मतलब जमीन जोतने वालों को। तो हमारा ऑप्शन थर्ड है वो इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारे इसमें, निम्नलिखित में से किसमें चुनाव प्रक्रिया शामिल नहीं है? तो चुनाव प्रक्रिया के अंतर्गत कौन सी चीजें हैं वो शामिल नहीं है? तो हमारा इसमें बूथ कैप्चरिंग है वो सही जवाब हो जाएगा। बल्कि जो मतदान, उम्मीदवार का नामांकन और प्रचार, ये सभी किसमें आते हैं? चुनावी प्रक्रिया के अंतर्गत आते हैं। चुनाव इलेक्शन जो प्रोसीड्यूर होता है तो उसके अंतर्गत आते हैं। बूथ कैप्चरिंग है वो इसके अंतर्गत नहीं आता है। अगला क्वेश्चन हमारा इसमें ट्वेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन, भारत में चुनाव में कौन अधिक अनुपात में मतदान करता है? तो भारत में जो चुनाव होते हैं उनमें सबसे ज्यादा जो कौन सी आबादी है वो हिस्सा लेती है, तो कौन सी लेती है? वो गरीब और अनपढ़ लोग होते हैं वो सबसे ज़्यादा इसमें हिस्सा लेते हैं। पूरे एंड इलिटरेट जो गरीब और अनपढ़ लोग होते हैं वो इसमें सबसे अधिक हिस्सा है वो लेते हैं। तो आगे हम देखते हैं कि एक प्रकार एक इंडेक्स है कि इसमें भारत में किस प्रकार से लोग मतदान में अपना जो हिस्सेदारी है वो लेते हैं। तो भारत और अमेरिका में विभिन्न समाज समूह में मतदान प्रतिशत की तुलना बताई गई कि जो ऊंची जाति के लोग हैं वो आप देखते हैं कितने लोग लेते हैं, छप्पन फीसदी। वहीं जो अनुसूचित जनजाति के लोग साठ फीसदी, अनुसूचित जाति के सॉरी साठ परसेंट अनुसूचित जनजाति के लोग हैं वो इकसठ फीसदी लेते हैं। पिछड़ी जाति के जो अट्ठावन फीसदी लोग हैं वो चुनाव में हिस्सा लेते हैं। और ये स्रोत है वो आप देखते हैं एनसीईआरटी की तरफ से ही लिया गया। वहीं अमेरिका में बात करें तो साठ परसेंट गोरे लोग हिस्सा लेते हैं, छप्पन फीसदी अश्वेत और हिस्पेनिक है वो 28 परसेंट है वो हिस्सा लेते हैं। तो इस प्रकार से मतदान में ये प्रतिशत है वो बताया गया है। अगले क्वेश्चन को देखते हैं 26 नंबर क्वेश्चन, दिल्ली विधानसभा या में कितनी सीटें हैं? तो दिल्ली जो असेंबली है, विधानसभा है, उसमें कितनी सीटें हैं? तो उसमें कितनी सीटें हैं ये आप सभी को पता होना चाहिए। दिल्ली विधानसभा में सत्तर सीटें हैं। कितनी हैं? सत्तर सीटें हैं वो दिल्ली विधानसभा में स्थित हैं। अगले क्वेश्चन को देखते हैं ट्वेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन हमारा इसमें, अवलंबी शब्द का अर्थ है। जो अवलंबी इनकुम्बेंट जो शब्द है, इनकम्बेंट शब्द है, इसका अर्थ है वो हमें बताना है। तो इसका अर्थ क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा एक राजनीतिक कार्यालय के वर्तमान धारक, the current holder of a political office. मतलब कोई एक राजनीतिक कार्यालय है, पॉलिटिकल ऑफिस है, उसका वर्तमान में करंट में कोई उसको लीड कर रहा है या फिर उसमें रह रहा है, वो व्यक्ति क्या हो जाएगा? अवलंबित की उसको कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा इसमें ट्वेंटी एट नंबर क्वेश्चन, चुनाव प्रचार के लिए आचार संहिता के तहत इनमें से किसकी अनुमति है? तो चुनाव में आचार संहिता के अंतर्गत कौन सी बात है जिसका अनुमति है वो दी गई है? चुनाव प्रचार के लिए धर्म स्थल का प्रयोग करना ये कदापि नहीं है। चुनाव में सरकारी वाहन का प्रयोग ये भी नहीं है। मीडिया का प्रयोग, हाँ इसका है वो प्रयोग है वो आप कर सकते हैं। एक बार चुनाव की घोषणा हो जाने के बाद जनता को सुविधा प्रदान करने का कोई भी वादा करना, तो ये बात भी गलत है। तो ऑप्शन जो थर्ड है वो हमारा इसमें सही हो जाएगा कि आचार संहिता में आप इस बात का प्रयोग है वो कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे इसमें ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन, लोकसभा में अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित सीटों की संख्या है। जो लोकसभा जो होती है उसमें जो अनुसूचित जाति होती है, शेड्यूल जो कास्ट जो होते हैं एससी, उनके लिए आरक्षित सीटों की संख्या है वो बतानी है। तो इससे में आरक्षित सीटों की संख्या कितनी होती है? वो चौरासी होती है। कितनी होती है? चौरासी है वो लोकसभा में है। वहीं अनुसूचित जनजाति की बात करें तो सैंतालीस सीटें हैं वो आरक्षित हैं। टोटल एक सौ इकतीस सीट है वो आरक्षित सीटें बताई गई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा इसमें थर्टी नंबर क्वेश्चन, भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? तो भारत का जो चीफ इलेक्शन कमीशन जो होता है उसकी नियुक्ति है वो कौन करता है? तो इसकी नियुक्ति है वो भारत के राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। सॉरी ये क्वेश्चन है वो रिपीट हो चुका है, इससे पहले क्वेश्चन है वो हमने करवा दिया। तो डियर फ्रेंड्स ये थे आज के हमारे थर्टी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आए। वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, अपने फ्रेंड्स में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप चैनल पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।